नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। तो Allahabad high court group D का ये solved paper है और इसमें पूरा paper सॉल्व नहीं किया गया, ये एनालिसिस किया गया है। हाँ, इसमें कुछ जीएस के क्वेश्चन है, आपको हम बताएंगे और सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। और पूर्ण रूप से solved paper यानी 100 क्वेश्चन का solved paper कुछ ही देर बाद अपलोड हो जाएगी। तो चलिए paper का एनालिसिस देख लेते हैं किस प्रकार का paper आया था, ताकि जो कल ग्रुप सी का जो एग्जाम होने वाला है उसका लेवल आप लोग देख लीजिए। हालांकि जो जीएस का लेवल है काफ़ी आसान लेवल नहीं है और कूट मिलाने वाला ज़्यादा क्वेश्चन इसमें दिए गए हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए, पहला क्वेश्चन जो है प्रदत्त श्रृंखला को पूर्ण करना है। तो पूर्ण श्रृंखला पूछा जा रहा है, इसमें 36 दिया है यहाँ पर, 36, 34, 30, 28, 24। तो काफ़ी आसान है, रीजनिंग का क्वेश्चन ये है। तो इसमें दो दो की संख्या यानी कम होती जा रही है, 36 के बाद 34, फिर 30, 28, इसके बाद 24, और यहाँ पर क्या आएगा, तो यहाँ पर आपका 22 आएगा। तीसरा वाला ऑप्शन आपका इसमें सही है। और देख लेते हैं कुछ क्वेश्चन इसमें। चौथा नंबर देखिएगा, ये भी आपका जीएस का क्वेश्चन है। तो कूट मिलाने वाला ज़्यादा क्वेश्चन आए हुए हैं और ये क्वेश्चन काफ़ी आसान नहीं है। तो organisation of Arab petroleum exporting countries ये पूछ रहा है, तो ये कहाँ पर है, तो ये आपकी कुवैत में है। ग्रुप ऑफ सेवन यानी जी सेवन, तो जी सेवन आपका कहाँ है इसमें, तो ये आपका इटली में। गल्फ कॉरपोरेशन काउंसिलिंग आपका सऊदी अरब में है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन आपका स्विट्जरलैंड। यानी कि आपका जो चौथा ऑप्शन है इसमें पहला वाला ऑप्शन आपका सही होगा। पांचवा नंबर देखिएगा, रीजनिंग का, ये भी काफी आसान क्वेश्चन है। पांचवा नंबर रीजनिंग का है, प्रदत्त श्रृंखलाओं को पूर्ण करें। 8 7 9 8 10 9 11। तो यहाँ पूछा है कौन सा श्रृंखला आएगी, तो यहाँ पर आपका तीसरा श्रृंखला आएगा इसमें। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आते हैं 7 नंबर जीएस का क्वेश्चन है, महाराष्ट्र में भक्ति आंदोलन का प्रेरणा किससे माना जाता है? प्रेरणा आरंभकर्ता कह सकते हैं। तो ये ऑप्शन देखिए दिया है यहाँ पर, रामदास, ज्ञानेश्वर, एकनाथ, तुकाराम। तो इसमें आपका जो राइट आंसर होगा, महाराष्ट्र में भक्ति आंदोलन के प्रेरणा माना जाता है किसको? ज्ञानेश्वर को। दूसरा सही होगा, हालांकि एकनाथ भी थे, तुकाराम भी थे इसमें। तो प्रेरणा पूछा जा रहा है तो इसमें ज्ञानेश्वर आंसर होगा। महाराष्ट्र में भक्ति आंदोलन से ये भी थे एकनाथ, तुकाराम। इसमें आपका प्रेरणा पूछ रहा है, दूसरा सही होगा ज्ञानेश्वर।
क्वेश्चन नंबर आठ पर देखते हैं, निम्नलिखित घटनाओं को उनके घटित होने के वर्ष के क्रम में व्यवस्थित करना है, भूत से वर्तमान काल में। इसमें दिया है महात्मा गांधी का प्रादुर्भाव, बंगाल विभाजन, रोलेट सत्याग्रह और डांडी मार्च, खिलाफत आंदोलन। इसको आपको मिलाना है, सबसे पहले कौन सी घटना घटित थी? तो इसमें सबसे पहले घटना जो घटित थी वो था बंगाल विभाजन, जो 1905 में हुआ था। तो बस आपको एक याद है तो एक से आप कूट बैठा सकते हैं, तीसरा वाला ऑप्शन इसमें आपका सही होगा। दिया है इसमें बंगाल विभाजन, इसके बाद महात्मा गांधी आए भारत में 1915 में, और इसके बाद रोलेट एक्ट हुआ था 1919 में, फिर इसके बाद खिलाफत आंदोलन 1920 में और डांडी मार्च 1930 में। तो ये क्रम था, तीसरा वाला आपका आंसर सही होगा इसमें। तो इस टाइप से जीएस जीएस या जीके क्वेश्चन पूछे गए थे, जो काफ़ी आपको मिलाने वाला क्वेश्चन है। अगर डेट कंफर्म नहीं है तो आप सही से मिला नहीं पाएंगे, सीधा सीधा क्वेश्चन कुल मिलाकर इसमें नहीं पूछा गया। यानी ग्रुप डी का paper है और इसमें paper जो है काफ़ी जो है ग्रुप डी के लेवल से कठिन कह सकते हैं, पूछा गया है इसमें। इस टाइप से क्वेश्चन पूछा गया है इसमें। हाँ, आगे देखिए क्वेश्चन नंबर नौ है, ये भी जीएस का है, बता दे रहे हैं आपको। भारत के संविधान की इस विशेषता के कारण कोई व्यक्ति स्वतंत्रता पूर्व अपने धार्मिक विश्वासों और परंपराओं का पालन कर सकता है। कैसे कर सकता है? धर्मनिरपेक्षता, अखंडता, प्रभुसत्ता या संघवाद। इसमें आपका राइट आंसर पहला सही होगा, धर्म निरपेक्षता के कारण। कैसे? धर्म निरपेक्षता। धर्म निरपेक्षता का मतलब होगा कोई भी व्यक्ति किसी भी धर्म को अपना सकता है, प्रचार प्रसार कर सकता है। ये भारत में स्वतंत्रता है, यह विशेषता है भारतीय संविधान की। और क्वेश्चन देखते हैं, इसमें रीजनिंग का क्वेश्चन है। हाँ, यहाँ पर देखिए, राज्य और व्यक्तियों अथवा व्यक्ति समूहों द्वारा प्रचलित और उसके स्वामित्व वाले उद्योग की पहचान करें। दिया है निजी क्षेत्र, सहकारी क्षेत्र, संयुक्त क्षेत्र या सार्वजनिक क्षेत्र उद्योग। तो इसमें दिया है राज्य और व्यक्तियों अथवा व्यक्ति समूहों द्वारा प्रचलित और उनके स्वामित्व वाले उद्योग की पहचान करते हैं। इसमें आपका राइट आंसर चौथा होगा, सार्वजनिक क्षेत्र उद्योग। ये भी क्वेश्चन है, इसको जीएस का भूगोल का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये भी सुमेलित करने वाला है, इतिहास का ही आधुनिक भारत से क्वेश्चन है। दिया है विलियम जोन्स, विलियम जोन्स। तो विलियम जोन्स जो है प्राकृतिक संस्कृतियों के लिए आधार थे।
रविन्द्रनाथ टैगोर, तो रविन्द्रनाथ टैगोर जो है प्राकृतिक परिवेश में सीखना चाहते थे ये। थॉमस मैकाले, इसने जो है अंग्रेजी शिक्षा का समर्थन किया था और महात्मा गांधी अंग्रेजी शिक्षा के आलोचक थे। इस प्रकार ये सुमेलित है। इसमें आपका आंसर दूसरा वाला सही सुमेलित है, तेरह का दूसरा ऑप्शन सही है इसमें। इस टाइप से क्वेश्चन पूछे गए थे इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सुमेलित करने वाला ही क्वेश्चन है ये। नेताजी सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा कहाँ पर है? तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा की बात करें तो ये आपका कहाँ पर है? कोलकाता में है। कहाँ पर? कोलकाता में। इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये आपका दिल्ली में है। और छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा तो आपका ये मुंबई में है। और गुरु रामदास जी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा आपका कहाँ पर है? अमृतसर। इस प्रकार ये सुमेलित हैं। इस टाइप से भी क्वेश्चन पूछे गए थे। तो आपको पहले ही बताए थे कि कूट मिलाने वाले ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए। तो इसमें आपका चौदह का जो राइट आंसर चौथा इसमें आपका सटीक बैठता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाँ, निम्नलिखित में से मानव निर्मित संसाधन की पहचान करना है। मानव निर्मित संसाधन की पहचान करना है, कौन सा इसमें होगा? ठंडा समूह मशीनरी, सड़कें, उष्णकटिबंधीय वन, नदी, पुल, पुल। तो देखिए मशीनरी भी मानव बना सकता है इसमें और सड़कें भी बना सकता है। हाँ, उष्णकटिबंधीय वन ये नहीं मानव बना सकता है, नदी जल भी नहीं बना सकता, पुल बना सकता है। तो इसमें आपका पहला वाला ऑप्शन ए, बी और ई सही होगा, यानी मशीनरी, सड़कें और पुल, ये तीन चीज मानव द्वारा बनाया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर सोलह पर आते हैं। ये भी कूट मिलाने वाला ही है जो काफ़ी टफ है। दिया है Megasthenes, Fahien, Yuan Zhang, I King, Ibn Battuta. इनमें से पूछ रहा है कौन जो है चीनी बौद्ध तीर्थयात्रियों की पहचान करना है, कौन इसमें चीनी बौद्ध तीर्थ यात्री है। तो मेगास्थनीज तो ये तो यूनान का है, ये तो होगा नहीं। इब्न बतूता ये मोरक्को का, ये भी नहीं होगा। बचे आपका तीन, Fahien, Yuan Zhang, I King, ये तीनों जो है चीन बौद्ध तीर्थ यात्री थे। तो बी सी डी, तो बी सी डी आपका ऑप्शन इसमें बैठेगा, चौथा वाला ऑप्शन इसमें सही होगा। यहाँ पर कुछ साइंस के क्वेश्चन हुए हैं, इसको आप लोग देख सकते हैं। बल के अनुप्रयोग की पाएगा करता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, आरबीआई का औपचारिक उद्घाटन किस वर्ष हुआ?
तो इसमें उन्नीस सौ अड़तीस, उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ पैंतीस या उन्नीस सौ चौवन। औपचारिक उद्घाटन पूछ रहा है तो ये हो जाएगा उन्नीस सौ पैंतीस में। हालांकि एक उन्नीस सौ चौंतीस में प्रस्ताव लाया गया था, लेकिन उद्घाटन इसमें पूछा है तो उन्नीस सौ पैंतीस, उन्नीस सौ चौंतीस ऑप्शन भी नहीं दिया इसमें, तो पैंतीस वाला ऑप्शन आपका सही होगा एकदम एक्यूरेट। उन्नीस नंबर देखिएगा, झूम कृषि ए का थर्ड, तो आपका दूसरा और तीसरा ऑप्शन यही गलत हो गया। झूम कृषि जो है स्थानांतरित कृषि से संबंधित है, ए का थर्ड इसमें जो है ए का थर्ड, थोड़ा छोटा कर लेते हैं अब सही आएगा। ए का थर्ड आपका स्थानांतरित कृषि से, झूम कृषि का किससे संबंधित है? स्थानांतरित कृषि। झूम कृषि का अर्थ होता है जैसे एक स्थान से दूसरे स्थान पर जो है खेती करना, यानी वहाँ की मिट्टी अनुर्वरक हो जाती है तो वहाँ पर से जाकर दूसरी जगह जंगल साफ करके खेती करते हैं। खासकर ये झूम कृषि जो है असम में होती है, तो इसको स्थानांतरित कृषि कहा जाता है ये। तो स्थानांतरित कृषि झूम कृषि से है। इसके बाद कृषक के परिवार की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए की जाने वाली कृषि, तो ये निर्वाह कृषि इसको कहा जाता है। बी का फोर, तो ए का थर्ड, बी का फोर, तो ए में भी है आपका, चौथे नंबर में भी है। इसके बाद वाणिज्यिक प्रयोजन के लिए फसल उपजाएगी तो वाणिज्यिक अन्न कृषि, सी का, सी का टू और डी का इसमें हो जाएगा एकल फसल उपजाई तो रोपण वन। तो इसमें आपका पहला वाला ऑप्शन सही होगा, उन्नीस का पहला वाला ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस पर आते हैं, तो बीस का मिला लीजिएगा आप लोग, ये भी काफ़ी टफ क्वेश्चन है। इसमें सुमेलित करने वाला वह स्थान जहां देवता की मूर्ति स्थापित की जाती है, तो हमारे समझ से इसका गर्भगृह होगा। टावर अगर कह सकते हैं तो ये जो है आपका होगा टावर, थोड़ा सा और छोटा कर लेते हैं। ए का फोर हो जाएगा गर्भगृह, तो इसमें आपका हो जाएगा बी का टावर हो जाएगा, टावर का दिया है शिखर, ये भी सही है। इसके बाद स्तूप के आसपास के वृत्ताकार कहा जाता है दक्षिणापथ कहा जाता है, आसपास वृत्ताकार पय दक्षिणापथ, और ढोड़ आपका क्या है, स्तूप है। यानी इसमें आपका जो राइट आंसर होगा वह है डी वाला ऑप्शन।
कंपनियां देखिए, भारतीय कंपनियां, इसमें आपको सम्मिलित करने वाला करंट वाला क्वेश्चन है। दो देशों के बीच व्यापार को अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कहा जाता है। तेईस नंबर देखिएगा, खाद्य श्रृंखला वाला इसमें पूछा जा रहा है। तेईस नंबर खाद्य श्रृंखला, तो इसमें सर्वभक्षी सबसे लास्ट में रहेगा। तो सर्वभक्षी वाला ऑप्शन एक ही है सबसे लास्ट में, यानी सभी को खाता है। तो इसमें हो जाएगा पहला स्वपोषी, इसके बाद विषमपोषी, फिर इसके बाद शाकभक्षी, फिर मांस भक्षी, इसके बाद सर्वभक्षी। चौथा ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा इसमें। सही विकल्प चुनते हुए प्रदत्त गणितीय श्रृंखला को पूर्ण करना है। एक, दो, छः, चौबीस, एक सौ बीस, इसमें आपका जो है सात सौ बीस होगा। उस उपकरण की पहचान करें जो प्रयोक्ता के अनुदेशों और डाटा को स्वीकार करता है, इसको इनपुट कहा जाता है। इसके बाद कुछ हिंदी के क्वेश्चन आप देख सकते हैं। संधि वाला समूह, काम का काम न जानना और बहाना ढूंढना, तो इसमें आपका तीसरा सही हो सकता है, नाच ना आवे आंगन टेढ़ा। सब हिंदी के क्वेश्चन है इधर। विशेषण के भेद, ये पैराग्राफ दिया गया है, पैराग्राफ से आपको आंसर ढूंढना है। पांच क्वेश्चन है इसमें। इधर हिंदी के क्वेश्चन है सब, इसका बहुत जल्द ही अपलोड होगा सरसुद्धल। मैथ का इधर क्वेश्चन है, टोटल सौ इसमें क्वेश्चन। तो ग्रुप सी का जिसका एग्जाम है कल, वो देख सकते हैं किस टाइप से इसमें paper आ रहा है। इधर इंग्लिश का भी क्वेश्चन है सौ तक। तो ये paper था एनालिसिस। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक कर अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।